नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 31 अगस्त गुरुवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की 15 बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini and Vini cake and more. सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। आज समाप्त होगी अमरनाथ यात्रा। इस बार पांच लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं ने किए पवित्र गुफा के दर्शन। गोगोई ने शुरू की उदयपुर व बांसवाड़ा संभाग के नेताओं के साथ चर्चा। पंजाब में पंचायतें भंग करने का फैसला वापस। राष्ट्रपति ने जगन्नाथ मंदिर पहुंचकर लिया आशीर्वाद। बारां के सीसवाली में खुलेगा राजस्थान का पहला खनन विश्वविद्यालय। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। बाबा अमरनाथ की यात्रा 31 अगस्त को छड़ी मुबारक के दर्शन के साथ समाप्त होगी। छड़ी मुबारक भगवा कपड़े में लिपटी भगवान शिव की पवित्र छड़ी है, जो 26 अगस्त को श्रीनगर के एक अखाड़े से बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए निकली थी। महात्माओं और साधु संतों के साथ 30 अगस्त को वो शेषनाग से पंजतरणी के लिए रवाना हुई थी। आज वो पवित्र गुफा पहुंचेगी और पूजा अर्चना करके दर्शन करेगी। महंत दीपेंद्र गिरी के नेतृत्व में उसे पवित्र गुफा में स्थापित किया जाएगा और इसके बाद उसे वापस श्रीनगर स्थित अखाड़े में ले जाया जाएगा। इस साल पांच लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं ने बाबा बर्फानी के दर्शन किए हैं। कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष सांसद गौरव गोगोई व सदस्यों ने आज उदयपुर व बांसवाड़ा संभाग के नेताओं के साथ चर्चा शुरू कर दी है। गोगोई कमेटी के सदस्य गणेश गोडियाल एवं अभिषेक दत्त ने सबसे पहले बांसवाड़ा संभाग के नेताओं से फीडबैक लेना शुरू किया है। उदयपुर की होटल लेकिन में शुरू हुई इस बैठक में आमंत्रित नेताओं से एक एक व्यक्तिगत मिल रहे हैं और वे उनसे उनकी विधानसभा क्षेत्र में पार्टी की स्थिति से लेकर चेहरे को लेकर बातचीत कर रहे हैं। इस बैठक के बाद वे उदयपुर संभाग में आने वाले जिलों की विधानसभावार बुलाए नेताओं से बातचीत करेंगे। पंजाब सरकार ने सभी पंचायतें भंग करने का फैसला वापस ले लिया है। राज्य सरकार अगले एक दो दिन में नोटिफिकेशन वापस ले सकेगी और पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में गुरुवार को पंचायतें भंग करने के मामले पर सुनवाई हुई। इस दौरान पंजाब के चीफ सेक्रेटरी ने आदेश वापस लेने की जानकारी दी और इससे पहले हाईकोर्ट ने मामले में आप सरकार को कड़ी फटकार लगाई थी और सरकार से पूछा गया कि आखिर किस अधिकार से पंचायतों को भंग करने का फैसला लिया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू गुरुवार से अपने दो दिवसीय छत्तीसगढ़ दौरे पर रायपुर पहुंच गई। उन्होंने अपनी बेटी इति श्री के साथ भगवान जगन्नाथ मंदिर पहुंचकर पूजन और आरती की। इस दौरान उनके साथ राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी मौजूद रहे। राष्ट्रपति यहां से शांति सरोवर आश्रम पहुंचेगी, जहां वे year of positive change theme की लॉन्चिंग करेंगी। इससे पहले स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट पर राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मेयर एजाज ढेबर ने उनकी अगुवाई की। मेयर ने राष्ट्रपति को चांदी से बनी शहर की चाबी भी सौंपी।
राजस्थान का पहला खनन विश्वविद्यालय बारां के सीसवाली कस्बे में खुलेगा। यह प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय होगा और इसमें करीब 200 करोड़ रुपए निवेश होंगे। यहाँ देश भर के विद्यार्थी खनन से जुड़ी शिक्षा का अध्ययन कर सकेंगे। विश्वविद्यालय के लिए सीसवली में 25 हेक्टेयर भूमि निशुल्क आवंटित की गई है। खान और पेट्रोलियम मंत्री प्रमोद जैन भाया ने बताया कि यह विश्वविद्यालय राज्य सरकार का उपक्रम राजस्थान स्टेट माइंस एवं मिनरल स्थापित करेगा। सुप्रीम कोर्ट की आधिकारिक वेबसाइट के नाम पर लोगों से धोखाधड़ी करने की कोशिश की जा रही है। कोर्ट ने एक सर्कुलर शेयर बताया है। उसकी ऑफिशियल वेबसाइट से मिलती जुलती एक नकली वेबसाइट बनाई गई है और इसके ज़रिए हैकर्स लोगों को निजी और गोपनीय जानकारी इकट्ठी करके रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री ने लोगों को सतर्क रहने को कहा है। विपक्षी दलों के गठबंधन India National Development Inclusive Alliance की तीसरी बैठक आज से मुंबई में शुरू हो रही है। यह बैठक दो दिन चलेगी और शरद पवार ने कहा है कि बैठक में 28 पार्टियों के करीब तिरसठ नेता शामिल होंगे। बैठक शुरू होने से पहले शाम पाँच बजे राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इसमें वे अडानी मुद्दे पर बोलेंगे। इसके बाद आठ बजे उद्धव ठाकरे डिनर होस्ट करेंगे। कल यानी एक सितंबर को सुबह दस बजे से आधिकारिक बैठक शुरू होगी। इसमें गठबंधन का लोगो और कन्वीनर का नाम सामने आ सकता है। सबसे प्रमुख ये तय होना है कि कौन सा दल कहां से कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा। राजस्थान मिशन 2030 को लेकर राजस्थान पुलिस की ओर से कार्य योजना तैयार की जा रही है। विजन दस्तावेज 2030 को लेकर नीम का थाना जिला पुलिस प्रबुद्ध जनों, विषय विशेषज्ञों, हितधारकों, युवाओं और समाज के सभी वर्गों से पुलिस व्यवस्थाओं में सुधार और सुदृढ़ीकरण के संबंध में सुझाव लेगी। नीम का थाना एसपी अनिल कुमार बेनीवाल ने बताया कि 15 सितंबर तक नीम का थाना जिले में पुलिस बैठकें आयोजित कर सुझाव लेंगी। वृत्त कार्यालयों और पुलिस थानों में स्कूल कॉलेज में बच्चों के सुझाव लेकर रिकॉर्ड किए जाएँगे। छात्र छात्राओं की निबंध प्रतियोगिताएँ होएगी और सीएलजी सुरक्षा सखी पुलिस मित्र विद्रजनों से चर्चा कर सुझाव लेंगे। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी ने दिल्ली में अहम बदलाव किया है। करीब 10 साल से दिल्ली की राजनीति में हाशिए पर चली गई कांग्रेस पार्टी ने शीला दीक्षित सरकार में मंत्री रहे अरविंदर सिंह लवली को प्रदेशाध्यक्ष बनाया है। उन्हें अनिल चौधरी की जगह कमान दी गई है। पार्टी के संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल की ओर से जारी विज्ञप्ति के अनुसार कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने लवली को दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया। लवली ने चौधरी अनिल कुमार का स्थान लिया है और लवली इससे पहले दिसंबर 2013 से फरवरी 2015 तक दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष की ज़िम्मेदारी संभाल चुके हैं। जयपुर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर आगामी महीनों में हवाई सेवाओं में बड़ा बूम आने की संभावना है। एयरपोर्ट प्रशासन को एयरलाइंस ने कई नए शहरों के लिए फ्लाइट संचालन के प्रस्ताव दिए हैं। माना जा रहा है कि विंटर शेड्यूल में जयपुर की एयर कनेक्टिविटी 30 से अधिक शहरों के लिए हो सकती है। आगामी सर्दियों के लिए पर्यटन सीजन में जयपुर से एयर कनेक्टिविटी में काफी सुधार देखने को मिलेगा। जयपुर एयरपोर्ट से देश के कई नए शहरों के लिए हवाई सेवाएँ शुरू हो सकती है।
राजस्थान में ट्रांसफर का इंतजार कर रहे टीचर्स को थोड़ा और इंतजार करना पड़ सकता है। शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला ने कहा है कि राजस्थान सरकार ने फिलहाल ट्रांसफर पर बैन लगा रखा है और ऐसे में जब तक सरकार ट्रांसफर से बैन नहीं हटाएगी तब तक ग्रेड थर्ड टीचर्स के ट्रांसफर नहीं हो सकेंगे। उन्होंने कहा है कि सिर्फ शिक्षा विभाग ही नहीं बल्कि प्रदेश के सभी सरकारी विभागों में फिलहाल ट्रांसफर नहीं हो रहे हैं और ऐसे में कब तक ट्रांसफर से बैन हटेगा इसको लेकर सिर्फ मुख्यमंत्री स्तर पर ही फैसला होगा। अलवर में रक्षाबंधन के मौके पर जमकर पतंगबाजी हुई। दरअसल जिले में रक्षाबंधन पर पतंग उड़ाने का चलन दशकों से चला आ रहा है। त्योहार पर शहर का आसमान रंग बिरंगी पतंग से सजा नजर आता है और शहर में दिन भर पतंगबाजी का माहौल रहा। सुबह से ही घरों की छतों पर बड़े बड़े म्यूजिक फ्लेयर्स लगाकर पतंगबाजी का लोगों ने लुत्फ उठाया। शहर के सभी घरों की छतों पर पतंगबाज जमे रहे और दिन भर ये काटा वो काटा गूंजता रहा। पतंगबाजी के शौकीन शहर निवासी हेमंत नागर ने कहा कि गर्मी में पतंगबाजी करने का मजा ही कुछ और है। साल भर पतंगबाजी के लिए रक्षाबंधन का इंतजार किया जाता है। सनी देओल की फिल्म गदर टू की कामयाबी के बाद उनकी कई फिल्मों के सीक्वल आने के चर्चे शुरू हो गए हैं। इनमें सबसे पहला नाम बॉर्डर का है। हालांकि सनी देओल बता चुके हैं कि उन्होंने अब तक कोई फिल्म साइन नहीं की है। एक पॉडकास्ट के दौरान उन्होंने बताया कि बॉर्डर का सीक्वल 2015 में ही बनने वाला था, लेकिन सनी देओल की फिल्म पिट गई तो मूवी नहीं बनी और अब गदर के ब्लॉकबस्टर होने पर फिर से कई लोग उनकी मूवीज के सीक्वल बनाने की बातें कर रहे हैं। सिरोही एसपी ज्येष्ठा मैत्रेयी ने बालिकाओं, छात्राओं व महिलाओं की सुरक्षा के लिए दो महिला पुलिस दुपहिया वाहन गश्ती दलों का संचालन करने के बाद अब उनके हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं और साथ ही उनका क्षेत्र निर्धारण भी किया है। एसपी मैत्रेयी के अनुसार महिला गश्ती दल के क्षेत्र निर्धारित किए गए हैं। इसमें प्रथम सेक्टर के दौरान palace road, ISKCON plaza, Sanjay medical, Krishnapuri Ghanchiwada, सरकारी अस्पताल, कॉलेज पुराना भवन क्षेत्र निर्धारित किया गया है, जबकि दूसरे सेक्टर में पुलिस अधीक्षक निवास महिला, कॉलेज जेल लाना, माली समाज छात्रावास, धर्मशाला रोड व आसपास का क्षेत्र रहेगा। देर रात तक बांधी राखी और सुबह भी मनाया रक्षाबंधन। श्रावण पूर्णिमा पर दिन भर भद्रा रहने से शहर में देर रात तक रक्षाबंधन का पर्व मनाया गया। जयपुर के आराध्य गोविंद देव जी मंदिर सहित अन्य मंदिरों में आज रक्षाबंधन का पर्व मनाया जा रहा है। गोविंद देव जी को कलाभूत की राखी धारण करवाई गई और वहीं सरस निकुंज सहित अन्य मंदिरों में भी ठाकुर जी को राखी धारण करवाई गई। गोविंद देव जी मंदिर में श्रृंगार झांकी में ठाकुर जी की कलाई पर तीन राखी बांधी गई। इसमें सुबह सबसे पहले ठाकुर जी का अभिषेक कर धवल पोशाक धारण करवाई गई और विशिष्ट आभूषण से श्रृंगार किया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।